जीवा, दस में से चार नमबर, ग्यान, दस में से दो नमबर, सिरिफ दो नमबर, ग्यान, तुम सही उम्मीद नहीं थी? सर, मैंने तो सारे आंसर लिखे थे, सिरिफ लिखने से नहीं होता, आंसर भी सही होने चाहिए ना, नेच, बदरी, दस में से एक नमबर, बदरी, तुमने तो नहीं सुधर्ने की कसम खार, बुध्यदेव, दस में से नमबर, तुमने तो आज रिकार्ड तोड़ दिया, तेंक्यू सर, मैंने इस बार बहुत मेनत की थी देखा, हम तो पहले दिन से आप लोग को कहते आए हैं कि मेनत सफलता की कुणजी है साबस बुद, बदरी, सीखो कुछ बुद देश से तुम सिर्फ एक नमबर लेकर आए सर, मैं एक ले आया, तभी तो बागी के नम उसे मिले अच्छो प्रया, बुद, अच्छा होगा कि तुम बदरी के साथ ना रहो इसके साथ रहोगे तो हमेशा सैतानी करते रहोगे, पढ़ाई नहीं वा, बुद, तुने तो सच में कमाल कर दिया हाँ, ये बादरी से डिफेंट समाथ है, इसलिए तो दूबि सर ने भी इसे बादरी से अलग रखने के लिए कहा है, क्यो बुद, क्या सोचा तुने? दिल तो नहीं चाहता, लेकिन सोच रहा हूँ, अब पढ़ाई कर ही ली जाए मैं वहां मेगा रोबोट खिलने के लिए तेरा वेट कर रहा हूँ, और तु यहां पर किताबी कीडा बन के बैठा है कीडा नहीं, पढ़ाई का बीडा उठा कर बैठा हूँ चाह, चार नंबर क्या आ गए, तु तो अपने आपको मेहंदी दास समझने लगा महंदी नहीं, तुलसी, तुलसी दास अरे कोई भी दास हो, तु हमारे बीच में मत बोल, ठीक है बदरी, उसका कुछ मत बोल, अच्छा, तो आज तेरा मुझ से बड़ा दोस ग्यान हो गया है तुझे जो समझने समझ ठीक है, सब समझ गया मैं, तु अब इन ही लोगों के साथ रहे होमवर्क, शब्द का वाक में प्रयोग करो अरे वाबुद, बताओ मेरी मम्मी रोजगर में होमवर्क करती है क्या? हाँ, होमवर्क यानि घर का कॉम हाँ, यह भी ठीक है, गुड़ गुड़ बढ़ जा बदरी, तुम बताओ, भाई चारा शब्द का प्रयोग करते हुए कोई वाक के बनाओ मैंने दूद वाले से पूछा, तुम दूद इतना महंगा क्यों देते हो तो वो बोला, भाई, चारा महंगा हो गया है भाई चारा अच्छो प्रो, तुम कभी नहीं सोद रहोगे जाओ, बाहर जाके मुर्गा बनाओ अरे बदली, ये त्या, तु अकेला क्यों जूलना है क्यों, मैं अकेला जूल नहीं सकता गया नहीं, लेकिन वो, क्यों, यहां कहीं लिखा है क्या अकेले नहीं जूल सकते अली बदली, तु अपने अपको अकेला मत थमद हाँ, हम सब तुमारे साथ है कम ओन बुद, ग्यान, थोड़ा और जोर लगा अरे ये तुम जैसे किताबी कीरो का नहीं हमारे जैसे हीरो का काम है हिम्मत है तो हमसे पंजा लडा हाँ, तो आजाओ मैदान में कम ओन बुद, कम ओन बदली अरे, दूबे सर आ रहे है यहाँ तो तुझे दूबे सर ने बचा लिया पुद, तू भी दिखा दे अपना कमाल अर्च, यहाँ, बच्ट, यहाँ, बच्ट, यहाँ, बच्ट वड़ यहाँ, वड़ाँ, भी जूबे यहाँ, तूब।, बच्ट, रहे हैं येस हम जीज़ गए हम जीज़ गए येय अले ये तिया तिया बदली अपने दुसमन को दिटा दिया अरे ये रॉकेट में पंचर किसने कर दिया मैंने ये रॉकेट सिर्स तेरी नहीं मेरी भी है हां, तू और कर भी क्या सकता है, पढ़ाई तो छोड़, तुझे तो ठीक से कहलना भी नहीं आता, बद्री, तू एक लूजर है, लूजर! बद्री, तू एक लूजर है, लूजर! आज तक, मम्मी पपा हो, या दूबे सर, किसी ने भी मुझे लूजर नहीं कहा, लेकिन आज एक दोस ने मुझे लूजर कह दिया, अले, दोगे उते, भूल दा, मैं हुएं तेला दोस, मुझे पता है, ज्यादा नंबर आने से ही बुद का दिमाग खराब हो गया है, अले, द हो तकते उटने पड़ाई कियो, नहीं, मैं बुद को अच्छे से जानता हूँ, जरूर आंसर शीट के साथ किसी ने छेड चाड की है, ठेड था तो नहीं, लेकिन मुझे या दाला है, दब एकदाम के बाद दूबे थल ने मुझे का, जीवा, ये आंसर शीट स्टाफ रू अले, मल गया, पानी के थाथ थाथ लोल नमबल भी थाप हो गए, दूबे थल खो पता तल गया, तो मुझे बहुत मालेंगे, ये छे जैसा दिखला है, और ये आथ तैसा दिखला है, ओ, तो ये बात है, अरे, ये अलमारी का दरवाजा किसने खोला, हम, अब समझ में आया सारा खेल, अरे, बन कर अपना पढाई का ढूंग, और ये देख, अपनी ये आंसर शीट, मेरी आंसर शीट, ये वो आंसर शीट है, जिसकी वजा से तू अपने आपको पढ़ा कू समझने लगा, ये तू क्या बख रहा है, मैं बख नहीं रहा हूं, इसे ध्यान से देख, ये तेरी न नंबर क्यों लिखेगा, ये नंबर उसने नहीं जीवा ने लिखे है, वो भी गलती से, क्योंकि उससे ये रोल नंबर मिट गए थे, देख, पैचान अपनी हैंड राइटिंग, हाँ, हैंड राइटिंग तो मेरी ही है, ठीक समझा, और अगर अब भी नहीं समझा, तो मैं दूबे सर को दिखाता हूं, नहीं, मैं समझ गया, सारी दोस्त, इतने सारे नंबर देखकर मेरा दिमाग खराब हो गया था, पढ़ाई तो मेरे से अभी भी नहीं हो रही है, तो फिर क्यों बैठा हुआ है, क्योंकि तूने रोकेट की हवा निकाल दी, आरे रोकेट में हव दाल दिये मैंने, तो दोस्त, चलते हैं अपनी दुनिया में, जहां नहीं है कोई टेस्ट, और हम दोनों है, बेस्ट, दोस्त, इप टेंशन हो रही है, अब क्या हो गया, तेरा मेरा मामला तो सुलज गया, लेकिन दूबे सर को कौन बताएगा, कि मैं इंटेलिजेंट नही और है!